हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, कोविड 19 अपडेट के इस सफ़र में आज हम बात करेंगे mucormycosis बारे। आप सबका बहुत स्वागत है हमारे इस डिस्कशन के अंदर। mucormycosis को चलिए हम देखते हैं मेडिकली क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको सिर्फ समझने हैं और जानने हैं। क्या आपको बिल्कुल इससे डर डर के सहम के बैठ जाना है या फिर इसकी अवेयरनेस और नॉलेज ही इंपॉर्टेंट है हमारे को। तो चलिए देखते हैं mucormycosis क्या है, माइकोसिस किसको कहते हैं। पहली तो यही बात होती है, माइकोसिस का मतलब होता है फंगस। माइकोसिस का मतलब होता है फंगस। तो हमारे विश्व में, पृथ्वी में बहुत सारे बहुत सारे सूक्ष्म जीव जिसको हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहते हैं वो होते हैं। इनके बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे वायरस हैं, कोविड नाइन्टीन वायरस, या बैक्टीरिया है जिसको जीवाणु कहते हैं, या पैरासाइट्स है, परजीवी कहते हैं जिसको, या फफूंद या फंगस हो सकते हैं। अब फंगस की बहुत सारी प्रजातियां होती हैं, एक प्रजाति होती है म्यूकर। तो यदि fungal disease, फंगस कोई हमारे इंसानों में बीमारी कॉज करे उसको माइकोसिस कहते हैं, और यदि वो बीमारी म्यूकर की वजह से हो उसे mucormycosis कहते हैं। ये बहुत ही रेयर बीमारी है, ये एक पर थाउजेंड केसेस में होती है, हजार भी वो कौन से जिनमें इम्यून स्टेटस कम है। तो कहीं ना कहीं आप समझ लीजिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन से लेके ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट इसकी संभावना होती है, बहुत रेयर होती है ये बीमारी। तो घबराने की, पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो mucormycosis है, जैसे आपने ब्रेड देखी होगी, ब्रेड को अगर हम बाहर रख दें तो उसके ऊपर ब्राउन, ग्रीन, ब्लू सी कुछ फंगस उग जाती है, वही फफूंद है। वो फंगस कहीं ना कहीं वो हवा में है, धरती पे है, सॉइल पे है, सब जगह पे है, और वो नॉर्मली मेरे आप जैसे लोगों को नहीं होती। सिर्फ कुछ सर्टन लोग हैं, कुछ सर्टन केसेस हैं, कंडीशंस हैं जहाँ पे हो सकती है। जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जैसे यूएस है, कनाडा, यूके, ऑस्ट्रेलिया, बड़ी कंट्रीज़ देश जो हैं, वहाँ पे इसके कारण थोड़े से अलग हैं। वहाँ पे मेन होता है कि कैंसर के लिए जो कीमोथेरेपी देती हैं उन केसेस में देखा गया है, एच आई वी एड्स के केसेस में, किडनी फेलियर या ऑर्गन उनके नए ट्रांसप्लांट करें उन केसेस में देखा गया है, प्लस Diabetes mellitus तो एक यूनिवर्सल रीज़न है। जो देश जैसे इंडिया है, चाइना है, या जो भी डेवलपिंग कंट्री हैं, वहाँ पे देखा गया है Diabetes mellitus तो चलिए है ही है, इसके अलावा लॉन्ग टर्म स्टीरॉयड थेरेपी, जिन पेशेंट्स को लॉन्ग टर्म बहुत लंबे समय के लिए स्टीरॉयड चल रहा है, या उनका इम्यून स्टेटस किसी वजह से डाउन आ गया, या फिर बड़ा इंपॉर्टेंट रीज़न है जिसको कुपोषण कहते हैं, या पोषण में ही कमी हो गई है, या फिर उनका लिवर खराब हो गया, या एक दवाई होती है डेस्फेरोक्सामिन, उसकी वजह से हो सकता है। तो ये mucormycosis बहुत ही रेयर है, घबराने की इसमें ज़रूरत नहीं है। सिर्फ कुछ ही सिलेक्टेड लोगों में, सिलेक्टेड कम्युनिटीज़ में, सिलेक्टेड पॉपुलेशन जिनको एक, एक, एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ बीमारियां हैं उनमें देखा जाता है mucormycosis, उनमें भी बड़ा रेयर होता है।
तो चलिए अब आगे चलते हैं, इसको देखते हैं mucormycosis के थोड़े डिटेल बारे, इसके क्या फीचर्स होते हैं। mucormycosis जो है कहीं ना कहीं ये काफ़ी दफ़ा घातक हो सकता है अगर इसका सही समय पे सही इलाज ना करवाया जाए तो 30 से 50 प्रतिशत इसमें मरने की या फैटेलिटी की संभावना है। mucormycosis किसी भी वजह से हो सकता है। आप अगर फंगस वाला खाना खाएंगे तो पेट का mucormycosis हो सकता है, जिसको जीआई mucormycosis कहते हैं। या फिर जैसे हम सांस लेते हैं तो नाक के आसपास जो हमारा एरिया है उसको साइनस कहते हैं, तो साइनस का mucormycosis हो सकता है जो कि सबसे कॉमन है। या फिर वो म्यूकर जो है, जो फंगस है, वो हमारे फेफड़ों में जा सके, फेफड़ों का mucormycosis या पल्मोनरी mucormycosis या लंग mucormycosis कॉज कर सकती है, या दिमाग में ब्रेन mucormycosis कॉज कर सकती है। इसके क्या-क्या साइन एंड सिम्टम्स हैं या इसके लक्षण क्या होंगे? इसके जो फीचर्स हैं वो है, सबसे इंपॉर्टेंट है आंख के नीचे वाले हिस्से में कहीं ना कहीं रेडनेस आनी, नाक के ऊपर का ब्रिज, ये हिस्सा, ये हिस्सा हमारा लाल सा हो जाता है, लाल होके मैरून होके थोड़ा काले की तरफ चल जाता है। और ये pain and redness around eyes ये बहुत इंपॉर्टेंट और सबसे कॉमन फीचर है। इसके अलावा एकदम से मरीज को बहुत ज़ोर से हेडेक होगा और वो हेडेक जो है रीसेंट ऑनसेट, नया ऑनसेट हेडेक होगा और काफ़ी सिवियर हेडेक होता है। इसके साथ साथ बड़ा कॉमन है नाक बंद रहना, नाक के अंदर कुछ काले से लेजन्स, कुछ काले से धब्बे से दिखेंगे हमारे को, काले ब्लैक लेजन्स होंगे या नाक पूरा स्टफ होके बंद हो जाएगा एंड हमारे को अपने आप में खांसी और उसके साथ एक, एक अलग सी बदबू सी आएगी। ये इसके इंपॉर्टेंट फीचर हैं mucormycosis के। इसके अलावा अगर आपके पेट का mucormycosis है तो अगर पलटी होती है, उल्टी होती है, वॉमिटिंग आती है, उसके अंदर खून आना, या दिमाग का mucormycosis है तो बहकी बात करना, ऑल्टर्ड मेंटल सेंसोरियम, होश में ना रहना, ये चीज़ें इसमें हो सकती हैं। तो जो टिपिकली देखा गया है वो साइनस का mucormycosis होता है या फिर एंड साथ में हेडेक होता है, ये इसके मेन फीचर्स हैं। अब बात करते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ आई है। ये जब रेयर है, इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसके लक्षण भी आपने देखे, तो इसमें करना क्या है? तो देखना ये है कि कोविड के चलते, अभी जो कोविड का पैंडेमिक आया है, ये जो सेकेंड वेव आया है, इसमें बहुत सारे मरीज ऐसे थे जिनको Diabetes mellitus है ऑलरेडी। भारत जैसे देश में इतने लोग हैं Diabetes mellitus के कि वो डायबिटिक कैपिटल माना जाता है पूरे वर्ल्ड का। तो काफ़ी लोग हैं जिनको पता है कि उनको डायबिटीज़ है, बट ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका शुगर लेवल बहुत ऊंचा है, उनका डायबिटिक है और उनको पता ही नहीं है। तो अनकंट्रोल्ड डायबिटिक हैं, अगर साथ में स्टीरॉयड उनको देना पड़ा क्योंकि कोविड चल रहा है, उनको बाई चांस आईसीयू में रहना पड़ेगा या वेंटिलेटर पे लगे, तो ये सारा कुछ मिला के इसने हमारे को बहुत बढ़ावा दिया है। इनकी वजह से mucormycosis का चांसेस बढ़ गया है। कुछ मरीज हैं जिनको मेलिग्नेंसी या कैंसर है या उनका कोई ट्रांसप्लांटेशन हुआ है किसी ऑर्गन का, या एक दवाई होती है वोरिकोनाजोल ट्रीटमेंट, उन लोगों पे वो लोग वो ट्रीटमेंट वोरिकोनाजोल का ले रहे थे, तो इन केसेस में काफ़ी देखा गया है कि mucormycosis की संभावना देश में बढ़ गई है। घबराने की बात नहीं है, पर हाँ ये ज़रूर है कि यदि आपकी उम्र 50-60 साल से ज़्यादा है, साथ में आपको डायबिटीज़ है, स्टीरॉइड्स भी लगे हैं और हमारा आईसीयू के अंदर काफ़ी लंबे समय के लिए स्टे हुआ है, ऑक्सीजन लगा है, वेंटिलेटर मशीन लगा है, तो कहीं ना कहीं आपका इम्यून स्टेटस डाउन हुआ है, उसकी वजह से mucormycosis के जो चांसेस हैं, जो होने की संभावना है, वो थोड़ी सी बढ़ गई है। करना कुछ नहीं है, बहुत बेसिक सी बातें हैं। एक्सेस में एंटीबायोटिक्स अपने डॉक्टर की सलाह के बगैर एंटीबायोटिक्स खाना आपके लिए घातक हो सकता है। हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें कि क्या ये एंटीबायोटिक्स मेरे लिए ज़रूरी हैं या नहीं है। बहुत केसेस में देखा गया है कि पेशेंट्स अपने आप अपनी सेल्फ मेडिकेशन कर रहे हैं बिना पूछे। वो जो मेरे को दोस्त ने बताया, भाई ने बताया, मामा जी ने बताया कि ये वाली दवाई खा लो, तो वो दवाई खा रहे हैं। अरे यार, डॉक्टर से पूछिए तो सही, क्या वो एंटीबायोटिक आपको ज़रूरी है। सबसे पहली बात मैं ये कहूँगा, इससे mucormycosis तो छोड़िए, बहुत सारी भिन्न अलग भिन्न प्रकार की भयंकर बीमारियां हो सकती हैं हमारे को। पहली सबसे ज़रूरी बात। दूसरी बात, यदि आप स्टीरॉयड थेरेपी ली है या आपको स्टीरॉयड दिए गए थे कोविड के अंदर, या आपने बहुत लंबे समय से स्टीरॉयड लिए हैं, चाहे कोविड करके चाहे किसी अन्य रीज़न करके, तो उसको अपने डॉक्टर की सलाह से बात करिए, उसकी डोज अगर कम करनी है, रिड्यूस करनी है, उसको देखिए। और यदि आप ऐसे व्यक्ति हैं जिसको माइल्ड कोविड है और उसने स्टीरॉयड लिया है, तो माफ़ी चाहेंगे, आपने बहुत गलत किया है। माइल्ड केसेस में, वेरी माइल्ड केसेस जिनको कोई भी लक्षण नहीं है, अभी एक दो दिन का कोविड हुआ, वो लोग स्टीरॉयड ले रहे हैं, तो ये एक, एक गलत तरीका है, ये गलत तरीका है। अननेसेसरी स्टीरॉयड यूज़ नहीं होना चाहिए। स्टीरॉयड्स का एक पॉइंट होता है जहाँ पे यूज़ करेंगे और वो डॉक्टर की सलाह के बगैर आप ना लें। तो ये दो तीन तो मेजर कारण है एक बड़े देश, 135 करोड़ देश आबादी वाले देश के अंदर जब मैक्सिमम लोग अपने आप दवाई लेने शुरू करेंगे तो ऐसी भयंकर बीमारी आने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। तीसरे लेवल पे बात आती है कि यदि आपको ऑक्सीजन लगा है, ऑक्सीजन की आपको आवश्यकता पड़ी थी कोविड के अंदर, या अभी आप ऑक्सीजन सिलेंडर यूज़ कर रहे हैं, तो ये जो ह्यूमिडिफायर होता है इसके अंदर जो पानी रहेगा वो पानी साफ़ होना चाहिए, ह्यूमिडिफायर आपका साफ़ होना चाहिए और जिस भी पेशेंट का हम देखभाल कर रहे हैं वो पेशेंट का आसपास सब हाइजीन होना चाहिए। तो हाइजीन का प्रॉपर ख्याल रखना है। ये जो पानी इसके अंदर यूज़ करेंगे ये भी पानी साफ़ होना चाहिए, पाइप साफ़ होने चाहिए, मास्क साफ़ होना चाहिए, आपके सबके पास सैनिटाइजर्स हैं, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ करके हाइजीन रखिए, साफ़ रखिए पेशेंट को। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसके ऊपर स्टार मार्क मार लो कि यदि आपका शुगर है, यदि आपको ग्लूकोज ब्लड शुगर है या Diabetes mellitus टाइप टू जिसको हम कहते हैं, यदि आपको मधुमेह रोग है और आपका शुगर कंट्रोल में नहीं है एंड आपको कोविड हो गया एंड वो भी मॉडरेट या सिवियर कोविड है, तो आपको ख्याल काफ़ी रखना पड़ेगा अपना और वो शुगर को कंट्रोल में रखना है। स्टीरॉइड्स और एंटीबायोटिक्स अपने आप से नहीं लेने हैं, डॉक्टर की सलाह के बाद ही लेने हैं। तो ये तो हमने बात करी कि mucormycosis को कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है या फिर mucormycosis क्या है। अब यदि आपको COVID-19 इन्फेक्शन हो चुका है या आपका किसी तरह के से इम्यून स्टेटस कम है या कोई भी रिस्क फैक्टर जो अभी हमने बात की है वो है, तो आपको प्लीज़ ध्यान में रखना है कि यदि आपको अचानक से दो तीन हफ्ते कोविड नाइन्टीन के बाद बुखार आए या आपका नाक बंद हो या बहुत ज़ोर से हेडेक हो या आंख के नीचे के हिस्से में रेडनेस आए, जो भी हमने साइन एंड सिम्टम बात किए थे वो यदि हैं तो प्लीज़ प्लीज़ अपने डॉक्टर की सलाह लीजिए। इसके इलाज भी अवेलेबल है, इसका इन्वेस्टिगेशन बहुत इजी होता है, बहुत इजी तरीके से हम इसको पकड़ सकते हैं और इसका बहुत इजी तरीके से इलाज कर सकते हैं यदि आप लोग सतर्क हैं, यदि आप लोग अवेयर हैं। तो इन बातों के साथ मैं आपका धन्यवाद करता हूं। Thank you so much for watching this module. अपना प्लीज़ रिमेंबर के अपना आपको बचा के रखिए, अपने आप को, अपने फैमिली मेम्बर्स को सुरक्षित रखिए। वैक्सीन, मास्क यूज़ करते रहना है, एक्टिव रहना है, हमेशा अवेयर रहना है, अलर्ट रहना है, सोशल डिस्टेंसिंग करते रहिए और अपने हाथ धोते रहिए, हैंड वॉशिंग करते रहिए। Thank you so much, stay safe and take care.